नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
केरल के निपाह वायरस का एक और केस सामने आया है। कोझिकोड में उनचालीस साल का व्यक्ति वायरस से संक्रमित पाया गया। राज्य के स्वास्थ्य विभाग के मुताबिक एक्टिव केस बढ़कर चार हो गए हैं। केरल में अब तक निपाह के कुल छह केस आ चुके हैं, जिसमें दो लोगों की मौत हो चुकी है। केरल के स्वास्थ्य मंत्रालय ने कहा कि मरने वाले व्यक्ति को अभी कोझिकोड के अस्पताल में निगरानी में रखा गया है। राज्य सरकार ने संक्रमण फैलने से रोकने के लिए तैयारियां मजबूत कर ली है। कोझिकोड में संक्रमण मिलने वाली ग्राम पंचायतों को क्वारंटीन जोन घोषित कर दिया गया है। मरने वाले व्यक्ति के कॉन्टैक्ट लिस्ट में हाई रिस्क कैटेगरी वाले पंद्रह लोगों के सैंपल ले लिए गए हैं। स्वास्थ्य अधिकारी के अनुसार संक्रमित लोगों की कॉन्टैक्ट लिस्ट में नौ सौ पचास लोग शामिल हैं। इनमें से दो सौ तेरह लोग हाई रिस्क कैटेगरी के हैं। कॉन्टैक्ट लिस्ट में दो सौ सत्तासी स्वास्थ्य अधिकारी भी शामिल हैं। केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण राज्य मंत्री डॉक्टर भारती प्रवीण पवार ने गुरुवार को पुणे में भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद राष्ट्रीय विषाणु विज्ञान संस्थान का दौरा किया। उन्होंने निपाह वायरस को रोकने के लिए उठाए गए कदमों की समीक्षा की। उन्होंने कहा कि केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने वायरस से निपटने में राज्य की मदद करने के लिए डॉक्टर माला छबड़ा की अगुवाई में एक टीम नियुक्त की है। वहीं केरल की स्वास्थ्य मंत्री वीना जॉर्ज ने कहा कि राज्य सरकार ने आईसीएमआर से निगाह संक्रमण के इलाज के लिए जरूरी मोनोक्लोन एंटीबॉडी मांगी थी, जो पंद्रह सितंबर को केरल पहुंच गई है। स्वास्थ्य मंत्री ने कहा कि Rajiv Gandhi centre for biotechnology Thiruvananthapuram की मोबाइल वायरोलॉजी टेस्टिंग लैब भी कोझिकोड भेजी गई है। केरल के पड़ोसी राज्य कर्नाटक में सरकार ने एक सर्कुलर जारी किया है। इसमें आम जनता को केरल के प्रभावित इलाकों में सफर करने से बचने की सलाह दी है। सर्कुलर में अधिकारियों को केरल की बॉर्डर से जुड़े जिले कोडागू, दक्षिण कन्नड़, चामराजनगर और मैसूर में निगरानी तेज करने के भी आदेश दिए गए हैं।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।